Hello guys, welcome back to my channel. आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। अगर आप अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा परेशान हैं क्योंकि आप किसी से प्यार करते हैं लेकिन जानना चाहते हैं कि क्या वो पर्सन आपसे भी प्यार करते हैं, क्या उनके दिल में उतनी फीलिंग्स हैं जितनी कि आपके दिल में फीलिंग्स हैं, चाहे ये वो पर्सन को अभी-अभी आप मिले हैं या बहुत साल हुए हैं, बहुत महीने हुए हैं और अभी वो पर्सन अच्छी तरह से आपसे बात नहीं करते हैं, चाहे आप सिंगल हैं, मैरिड हैं या मेल है, फीमेल है, सबके लिए रीडिंग है। तो जिस भी व्यक्ति के बारे में आप जानना चाहते हैं ना, उस पर्सन का नाम लीजिए, उनका चेहरा याद कीजिए, उनकी तस्वीर देख सकते हैं और उनका नाम भी लीजिए 3 से 7 बार और देखते हैं कि वो क्या फील करते हैं आपके बारे में आज, जिनके बारे में आप सोच रहे हैं। एंजल्स और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, मुझे बताएं जो व्यूवर्स अभी इस वक्त ये वीडियो को देख रहे हैं उनके पर्सन, उनके व्यक्ति, उनके पार्टनर क्या सोच रहे हैं आज उनके बारे में। एंजल्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, मुझे बताएं कि क्या है सिचुएशन। एंजल्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। Thank you angels. तो यहाँ पर सबसे पहला कार्ड जो आया है वो है एट ऑफ पेंटिकल्स। एंजल्स मुझे और भी बताएं क्या है CURRENT FEELINGS में आज, पर्सन की CURRENT FEELINGS क्या है, मेरे व्यूवर्स के पार्टनर की CURRENT FEELINGS क्या है। Thank you angels. यहाँ पर आया है पेज ऑफ सोर्ड्स। एंजल्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। एंजल्स और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। एंजल्स और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। Thank you angels. King of wands. Angels और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, मुझे बताएं। यहाँ पर अपने आप एक कार्ड गिरा है, the fool. Angels और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, मुझे बताएं क्या है। एंजल्स और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, मुझे बताएं क्या है करंट सिचुएशन, क्या है CURRENT FEELINGS मेरे व्यूवर्स के पार्टनर की। Thank you angels. King of swords. Angels और यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। Eight of swords, page of pentacles, wheel of fortune, four of wands, page of cups और बॉटम ऑफ द डेक है द सन।
तो यहाँ पर जो एनर्जी मुझे आज यहाँ पर ऐसी दिखाई देती है ना, जैसे कि आपने कोशिश की है इस रिश्ते को निभाने की, प्यार देने की, जितना कि वो पर्सन डिजर्व करते हैं उससे कई गुना ज़्यादा आपने किया है इस रिश्ते में, लेकिन आपको उतना प्यार नहीं मिला है। कहीं ना कहीं आप वो कमी महसूस करते हैं कि मुझे उतना प्यार क्यों नहीं मिल रहा है मेरी ज़िंदगी में जितना कि मैं अपने पर्सन से करता हूँ या करती हूँ। तो यहाँ पर ऐसा लगता है ना जैसे कि आप दोनों के बीच थर्ड पार्टी हो सकती है। थर्ड पार्टी मुझे स्ट्रांगली दिखाई देती है, इनकी फैमिली हो सकती है जो कि आप दोनों को अलग करना चाहती है या फिर ये रिश्ता मंजूर नहीं है ऐसा लगता है। लेकिन ये पर्सन के दिल में आपके लिए फीलिंग्स बहुत हैं, ये आपको भुला नहीं सकते ऐसा मुझे लगता है, और आप भी उतना ही प्यार करते हैं। ऐसा लगता है कि आपने सपना देखा है इस पर्सन के साथ शादी करने का, आगे बढ़ने का, वो कहीं ना कहीं अधूरा रह गया है। आप मेहनत अभी भी कर रहे हैं उस पर्सन को समझाने की, उनके साथ रिश्ता आगे बढ़ाने की, भले शादी तक की बात नहीं जा रही है, लेकिन फिर भी आपको एक उम्मीद है, एक पॉसिबिलिटी लगती है जहाँ पर आपको लगता है कि ये पर्सन आज नहीं तो कल आपको अपनाएंगे। ये अपनाना तो चाहते हैं, लेकिन इनकी फैमिली बीच में आती हुई मुझे नज़र आती है। साथ ही साथ यहाँ पर ऐसा लगता है ना कि आप बहुत ट्रैप्ड हैं, मतलब बहुत ज़्यादा सोच रहे हैं अपने बारे में, अपने फ्यूचर को लेकर, अपने रिलेशनशिप को लेकर, ऐसा मुझे लगता है। मैनिफेस्टेशन भी कर रहे हैं, लेकिन कुछ चीज़ें आपकी फेवर में नहीं हो रही हैं जैसा आप चाहते हैं। जैसे कि आप हमेशा बोलते हैं कि आज तो आ, कुछ अच्छा रहेगा मेरी ज़िंदगी में, आज आएगा उनकी तरफ से कॉल या मैसेज। यहाँ पर नो कॉन्टेक्ट सिचुएशन मुझे दिखाई देता है जहाँ पर आप काम सब कर रहे हैं लेकिन आपका मन नहीं लग रहा है। कहीं ना कहीं आप उस पर्सन के बारे में ही सोच रहे हैं और आप चाहते हैं कि उनका कॉल मैसेज आए। यहाँ पर ब्लॉक सिचुएशन मुझे दिखाई देती है। नेक्स्ट यहाँ पर ऐसा लगता है ना कि आपका डिसीजन बन गया है, या फिर यहाँ पर ऐसा लग रहा है कि किसी किसी के लिए ऐसा हो सकता है कि कोई आपको धोखा दे रहा है या फिर आपके ऊपर नज़र रख रहा है। कोई तो है, अगर आप एक्स्ट्रा मैरिटल अफेयर में हैं या फिर आपके पर्सन ऑलरेडी शादीशुदा है तो उनके घर से कोई आपके ऊपर नज़र रख रहा है, ऐसा मुझे लगता है। तो अगर आपके रिश्ते में कोई थर्ड पार्टी है तो ऑलरेडी उनको पता है आपके बारे में, क्योंकि उनकी नज़र आपके ऊपर है, वो आपको स्पाई कर रहे हैं, स्टॉक कर रहे हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर नज़र आता है। क्योंकि जब आप कोई भी रिश्ते में हैं, जैसे कि आपको पता है कि आपके पर्सन ऑलरेडी शादीशुदा है और ये सीक्रेट रिलेशनशिप था, अगर आपने छुपा के रखा था दुनिया से, लेकिन यहाँ पर ऐसा भी मुझे लगता है कि ऑलरेडी किसी को पता है आपके रिश्ते के बारे में, थर्ड पार्टी को पता है कि आपका रिश्ता है उस पर्सन के साथ और वो आपके ऊपर नज़र रख रहे हैं, तो आपको सावधान रहने की यहाँ पर ज़रूरत है। साथ ही साथ यहाँ पर मुझे ये भी लगता है ना जैसे कि ये पर्सन ने खुद बताया है, ये ऑलरेडी मैरिड है और किसी रिश्ते में है आपके साथ, लेकिन इस इन्होंने अपने जैसे कि हस्बैंड या अपने वाइफ से बताया है कि उनका रिलेशनशिप आपके बारे में है, मतलब आप दोनों के बारे में इन्होंने थर्ड पार्टी को ऑलरेडी बताया है कि मेरा किसी के साथ रिश्ता रहेगा हमेशा के लिए। ऐसे भी लगता है, मतलब हस्बैंड वाइफ को पता है थर्ड पार्टी है उनके बीच, ऐसी सिचुएशन आज यहाँ पर आई हुई है। लेकिन आपको पूरा विश्वास है कि ये पर्सन आपका साथ नहीं छोड़ेंगे। भले ही थर्ड पार्टी आप दोनों के बीच है, आपके ऊपर नजर रख रही है या कुछ भी कोशिश करे, आपको लगता है कि ये पर्सन जैसे कि फेथफुल है, इनके ऊपर आप विश्वास रख सकते हैं और ये आपको कभी धोखा नहीं देंगे। ऐसे सिचुएशन आपकी नजर आती है। आपको पता है कि आगे जाकर बहुत ज़्यादा स्ट्रगल्स हो सकते हैं, प्रॉब्लम्स हो सकते हैं, क्योंकि वो पर्सन मैरिड है, तो इस रिश्ते में आपको लगता है कि कुछ फ्यूचर नहीं है, लेकिन फिर भी आप आगे बढ़ रहे हैं उस पर्सन के साथ। एक उम्मीद है कि आज नहीं तो कल वो रिश्ते को कुछ ना कुछ नाम देंगे आपके पर्सन, ऐसा आपको लगता है। किसी शादीशुदा इंसान से आप प्यार करते हैं, ऐसा स्ट्रांगली यहाँ पर मुझे लगता है, या फिर वो डिवोर्सी भी हो सकते हैं जिससे आप प्यार करते हैं। यहाँ पर ऐसा भी लगता है कि आपको रातों को नींद नहीं आती, अपने विचारों में खोए हुए हैं, साथ ही साथ कुछ डिसीजन नहीं लेना चाहते या फिर आप मूव ऑन नहीं कर पा रहे। आपको पता है कि वो पर्सन शादीशुदा है और आपको कभी नहीं अपनाएगा, फिर भी इस रिश्ते से आप नहीं निकल सकते। आपको एक स्ट्रॉन्ग कनेक्शन लगता है, या फिर ये पर्सन हर बार जब भी आपसे मिलता है आपको कंफर्टेबल फील करता है। आपको मतलब प्यार की जो कमी आपकी ज़िंदगी में है ना, इस पर्सन की वजह से दूर हो जाती है। तो यहाँ पर ऐसा है ना कि आप चाहते हैं, मतलब आप कर सकते हैं कि आप मूव ऑन कर सकते हैं या किसी और के साथ रिलेशनशिप में जा सकते हैं, अपने फ्यूचर के बारे में सोच सकते हैं, लेकिन नहीं सोचना चाहते क्योंकि उस पर्सन से आप अटैच्ड हैं। लेकिन आगे ऐसा वक्त आ जाएगा ना कि पूरी तरह से उस इंसान को आप भूल देंगे, भुला देंगे, या फिर उनको कहेंगे कि अगर तुम मुझे कमिटमेंट नहीं देते या फिर आम, जैसे कि मुझसे शादी नहीं कर सकते या फिर मेरे साथ रिश्ता आ, रिश्ते को कोई नाम नहीं दे सकते तो मुझे नहीं आगे बढ़ना है, क्योंकि सात नंबर का कार्ड आया है। तो आगे आप इसके बारे में सोच विचार करेंगे। अभी आप सीरियस नहीं हैं, लेकिन आगे जाकर बहुत ही ज़्यादा आप सीरियस होने वाले हैं इस रिश्ते को लेकर। अपनी ज़िंदगी के बारे में सोचेंगे ज़रूर, क्योंकि सात नंबर का आ, कार्ड यही कहता है कि अपने बारे में सोचेंगे आप, डी अटैचमेंट, यानी कि आगे जाकर उस इंसान से जो पर्सन आपकी ज़िंदगी में है आप खुद रिश्ता तोड़ेंगे और अपने बारे में सोचेंगे। ऐसा वक्त ज़रूर आएगा आपकी ज़िंदगी में जहाँ पर खुद आप उस इंसान को अपनी ज़िंदगी से निकाल देंगे। अभी भी आप मैनिफेस्ट कर रहे हैं, आप ऐसा मैनिफेस्ट कर रहे हैं कि जो भी मेरे लिए बना है या भगवान जो भी तुम तुमने मेरे लिए बनाया है उसको मेरे ज़िंदगी में भेजो। मैं भी डिज़र्व करता हूँ या करती हूँ एक लॉयल लाइफ पार्टनर। और वही आपका सपना है कि कोई आपकी ज़िंदगी में आए जो हमेशा आपका साथ निभाए। आपको धोखे नहीं चाहिए, आपको चीट करने वाले लोग नहीं चाहिए अपनी ज़िंदगी में, या फिर आपको जैसे कि अपनी बातों में, मीठी मीठी बातों में फंसाने वाले लोग नहीं चाहिए। आपको एक ऐसा रिश्ता चाहिए जिसके साथ दोनों तरफ से एफर्ट्स उतनी ही हो। आप ऐसा भी लगता है यहाँ पर मुझे इंडिपेंडेंट है, काम के ऊपर फोकस है, अच्छा जॉब है, अच्छा बिजनेस है आपका, अच्छा काम करते हैं आप। इसका मतलब ये है कि आप पर्सन के ऊपर डिपेंडेंट नहीं है, भले वो पर्सन आपके ऊपर डिपेंडेंट हो सकते हैं, उनको आप हेल्प करते होंगे, उनकी हेल्प की आपको ज़रूरत नहीं है, आप सेल्फ मेड हो सकते हैं। नेक्स्ट यहाँ पर मुझे ऐसा लगता है ना कि आपकी किस्मत चमकेगी आगे अगर आप सही डिसीजन लेते हैं, सही सोचते हैं अपनी ज़िंदगी के बारे में, तो बहुत ही अच्छा कर सकेंगे आप। आगे जाकर एक सही डिसीजन ले सकते हैं। अगर अभी थर्ड पार्टी के वजह से आपकी हेल्थ इश्यूज आ रहे हैं, ये पर्सन आपको इग्नोर कर रहे हैं, आपको रातों को नींद नहीं आती है, ऐसा भी लगता है किसी को बहुत ज़्यादा एलर्जी आती है, स्किन पे काले दाग हैं या रैशेस आते हैं लाल कलर के, तो आपको लगता है किसी ने मेरे ऊपर कुछ किया है जिसके वजह से मुझे ब्लड से रिलेटेड या फिर स्किन से रिलेटेड आपको एलर्जी हो सकती है। लेकिन वक्त बदलेगा। यहाँ पर ऐसा लगता है ना कि सब चीज़ें सही हो जाएंगी, क्योंकि आपका मैनिफेस्टेशन काम करेगा तो जो आपके सपने हैं वो कहीं ना कहीं पूरे होंगे, ऐसा मुझे यहाँ पर लगता है। दस नंबर का कार्ड बहुत ही पॉजिटिव है। तो यहाँ पर लकी नंबर्स जो आए हैं वो है चार नंबर, साथ ही साथ दस नंबर आपके लिए लकी है, और जो मोस्ट लकी नंबर है वो है उन्नीस नंबर, यानी कि द सन। यहाँ पर ऐसा लगता है जो भी सिंगल्स है ना, उनकी जिंदगी में एक सोलमेट, एक डिवाइन कनेक्शन आने वाला है। अगर आप डिवोर्सी हैं, किसी का वेट कर रहे हैं, तो आपका भी रिश्ता किसी के साथ जुड़ सकता है। अचानक कोई इंसान आपको मिलेगा, सोशल मीडिया के थ्रू मिल सकता है, किसी सोशल इवेंट में मिलेगा, कहीं पर आप पार्टी के लिए जाएंगे या घूमने के लिए जाएंगे, तो ये पर्सन से ज़रूर आपका कांटेक्ट होगा जिसके साथ आपका फ्यूचर बहुत ही ब्राइट रहेगा। इसका मतलब अभी तक वो इंसान आपकी ज़िंदगी में नहीं आया है, फ्यूचर एनर्जी ऐसी है कि वो ज़रूर आपसे टकराएगा और आपको स्ट्रॉन्ग फीलिंग्स लगेंगी उस पर्सन से। जल्दी उस पर्सन से आपकी मुलाकात होने वाली है। यहाँ पर 19 नंबर कुछ ना कुछ कहना चाहता है। 19 नंबर सबसे लकी है आज के रीडिंग में, तो ये कुछ कहना चाहता है। क्लेम कीजिए 19 नंबर को। 19 आपकी बर्थ डेट शायद हो सकती है, या फिर जिससे आप प्यार करते हैं, जिससे आप मोहब्बत करते हैं, उसकी बर्थ डेट 19 हो सकती है, या फिर वो अक्टूबर बॉर्न हो सकते हैं, या फिर आप अक्टूबर बॉर्न हो सकते हैं, ऐसा मुझे यहाँ पर स्ट्रांगली लगता है, या फिर जनवरी बॉर्न भी हो सकते हैं।
तो यहाँ पर ऐसा लगता है ना कि मेहनत तो आप कर रहे हैं, आप जैसे कि ऐसा नहीं है कि आपने सब भगवान के ऊपर छोड़ दिया है, क्योंकि आपको पता है जब आप मेहनत करेंगे तो फल देने का काम तो भगवान करेगा। तो वही आप कर रहे हैं कि मेहनत करते जा रहे हैं, फोकस्ड है अपनी लाइफ के ऊपर। ऐसा भी लगता है कि अगर आप सिंगल हैं, मैरिड हैं, डिवोर्सी हैं, अपने फैमिली को लेकर आप बहुत ज़्यादा चिंतित रहती है, मतलब फैमिली को खुश रखना चाहते हैं और उनके लिए जैसे कि उनके बारे में बहुत ज़्यादा सोचते हैं और अपने बारे में कम सोचते हैं। तो अपने लिए वक्त कम देते हैं आप, नहीं दे पाते हैं, लेकिन फैमिली की हर मुश्किल में आप आगे खड़े रहते हैं, क्योंकि फैमिली सबसे बेस्ट और सबसे फर्स्ट प्रायोरिटी है आपके लिए। आज के इस रीडिंग में मुझे स्ट्रांगली दिखाई देता है। तो यहाँ पर ऐसा लगता है किसी के फैमिली में एनिवर्सरी सेलिब्रेशन हो सकता है, बर्थडे सेलिब्रेशन हो सकता है, किसी छोटे छोटे बच्चे का बर्थडे हो सकता है। ऐसा मुझे यहाँ पर नज़र आता है। आने वाले महीने में, जुलाई में या इस महीने के एंडिंग तक कुछ ना कुछ सेलिब्रेशन होने वाला है आपके घर में, ऐसी स्ट्रॉन्ग वाइब्रेशन है। यहाँ पर ऐसा भी मुझे लगता है ना कि कोई आपसे प्यार करता है, कोई आपसे मोहब्बत करता है, लेकिन एक्सप्रेस नहीं कर रहा है। ये पर्सन आपके आजू बाजू में ही हो सकता है, जैसे कि आपके वर्क प्लेस पे हो सकता है, जो आपसे प्यार करता है छुप छुप के, वो लेकिन फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं करता है। भले आपसे बात करते हैं, आपको भी कंफर्टेबल फील कर, करता है ये पर्सन या करती है, और ये आपसे मोहब्बत करने लगी है, लेकिन आपको ही सोचना होगा कि कौन है वो पर्सन। ये आपके वर्क प्लेस पे हो सकता है, आपके फैमिली में से किसी रिलेटिव्स के यहाँ का भी हो सकता है, साथ ही साथ ये आपके बचपन का दोस्त हो सकता है, ऐसा भी मुझे लगता है, बैचमेट, क्लासमेट, या जहाँ पर आपने कोई कोर्स किया था, पढ़ाई की थी, वहाँ से कोई है जो आपको चाहता है और ये पर्सन अचानक आपके सामने आ सकता है थ्रू सोशल मीडिया, या फिर अचानक इस पर्सन से आपकी मुलाकात हो सकती है। ऐसी स्ट्रांग वाइब्रेशन मुझे यहाँ पर नजर आती है। और भी चेकआउट करेंगे कि आपके रिश्ते में आगे क्या होने वाला है। एंजल्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, मुझे बताएं क्या इस रिश्ते में मेरे जो व्यूवर्स देख रहे हैं और उनके पर्सन के बीच थर्ड पार्टी है तो कब तक हटेगी। एंजल्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, एंजल्स मुझे प्लीज़ गाइड करें। Thank you angels. तो हंड्रेड परसेंट थर्ड पार्टी यहाँ पर है और बहुत ही कमांडिंग है, और ये पर्सन फंसे हुए हैं आपके बीच और थर्ड पार्टी के बीच। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि पर्सन फंसे हुए हैं, हैंडल नहीं कर पा रहे हैं, मतलब आपको वक्त नहीं दे पा रहे हैं। और ये अगर थर्ड पार्टी जैसे कि ये मैरिड है तो बहुत ज़्यादा उलझे हुए हैं कि आपको भी वो नहीं खोना चाहते और अपनी मैरिड लाइफ में भी खुश रहना चाहते हैं। ये चॉइस नहीं कर सके या नहीं करना चाहते। इनको पता है कि इनके लिए बेहतर कौन हो सकता है, आप या थर्ड पार्टी, इनको पता है, लेकिन ये कंफ्यूज्ड मुझे दिखाई देते हैं।
इनमें वो कॉन्शियसनेस नहीं है, उतनी क्वालिटी नहीं है, दिमाग काम नहीं करता है। इस पर्सन का राहु वीक हो सकता है। ये पर्सन जल्दी से किसी की बातों में आ सकते हैं या फिर इनको कोई भी धोखा दे सकता है, ऐसे पर्सन मुझे दिखाई देते हैं। लेकिन आपके लिए सीरियस है पर्सन, मतलब आपको छोड़ना नहीं चाहते, ज़िंदगी भर आपका साथ देना चाहते हैं। लेकिन ऐसा भी है ना कि किसी किसी के लिए ऐसा है कि ये पर्सन आपसे शादी तो नहीं करेंगे लेकिन ज़िंदगी भर आपका साथ देंगे। अभी डिसीजन आपका होगा, क्या आप ऐसे रिश्ते में जाना चाहते हैं जहाँ पर नाम का रिश्ता रहेगा, सिर्फ जैसे कि मिलना होगा या फिर आगे तक जाएगा रिश्ता। ये पर्सन प्यार तो देंगे लेकिन रिश्ते का नाम नहीं देंगे। ऐसा रिश्ता होगा आपका या हो रहा है एट प्रेजेंट आपका चल रहा है, ऐसा मुझे लगता है। और ये पर्सन बहुत जगल कर रहे हैं, बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स हैं इस पर्सन की ज़िंदगी में, जहाँ पर वो सेटिस्फाइड नहीं है, हैप्पी नहीं है, उलझे हुए लग रहे हैं। मतलब एक प्रॉब्लम ख़त्म हो जाती है तो दूसरी प्रॉब्लम। जब से इस पर्सन की शादी हुई है या फिर ये ऑलरेडी मैरिड थे तो अपनी ज़िंदगी में बहुत ज़्यादा उतार चढ़ाव देखे हैं और अभी तक देख रहे हैं। मतलब खुशियाँ इस पर्सन के नसीब में नहीं हुई, लेकिन जब से आप मिले हो इस पर्सन को, इनकी ज़िंदगी में थोड़ी बहुत खुशियाँ आई है, इसलिए ये पर्सन आपको नहीं खोना चाहते। यहाँ पर द एम्प्रेस का कार्ड आया है तो ऐसा लगता है कि थर्ड पार्टी बहुत ज़्यादा डोमिनेटिंग हो सकती है आपकी ज़िंदगी में। अगर थर्ड पार्टी है तो बहुत ज़्यादा कंट्रोल करती है आपके पर्सन को, आपके पार्टनर को, जिसके वजह से वो आपको फ़ोन नहीं कर पाते या फिर आपके साथ बात नहीं कर पाते। ऐसा भी लगता है कि इनका मोबाइल इनके पास नहीं रहता है, या फिर ऐसा भी होता है कि ये पर्सन जो थर्ड पार्टी है इन्होंने ब्लॉक किया है आपके पर्सन के मोबाइल से, आपको ब्लॉक किया है। इसका मतलब ये होता है कि आपके पार्टनर ने आपको ब्लॉक नहीं किया है, किसी तीसरे इंसान ने उनका फ़ोन लेके आपको ब्लॉक किया है और वो अभी तक उनको पता भी नहीं है कि ब्लॉक हो चुके हैं आप। तो अगर आपको लगता है कि आपके पर्सन ने आपको ब्लॉक किया है तो ऐसी चीज़ नहीं है, किसी और ने आपके पार्टनर का फ़ोन लेके आपको ब्लॉक किया है और ये बहुत बड़ी बात है। यहाँ पर सच मुझे ऐसा ही दिखाई देता है, ऐसी एनर्जी है जहाँ पर ये थर्ड पार्टी नहीं चाहती आपका रीयूनियन, नहीं चाहती कि फिर से आपका रिश्ता आगे बढ़े। तो ये थर्ड पार्टी आपका रिश्ता तोड़ने की कोशिश यहाँ पर करते हुए मुझे नजर आती है। तो यहाँ पर देखेंगे कि आगे आपकी एनर्जी में क्या है। एंजल्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, यूनिवर्स प्लीज़ गाइड करें, आर्क एंजल माइकल मुझे प्लीज़ गाइड करें, मुझे बताएं जो भी व्यूवर्स अभी देख रहे हैं उनकी फ्यूचर एनर्जी में क्या होगा। एंजल्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, एंजल्स यूनिवर्स मुझे प्लीज़ गाइड करें, मुझे बताएं। Thank you angels.
तो यहाँ पर ऐसा लगता है ना जैसे कि आपके लिए बहुत सारे अपॉर्चुनिटीज हैं, लेकिन आप आ, आपका मन उसी पर्सन में अटका हुआ है। आपको ऐसा लगता है ना कि वो पर्सन है तो सब खुशियां हैं, मतलब आप मूव ऑन नहीं कर पा रहे हैं या मूव ऑन नहीं करना चाहते। आपको पता है कि आप दोनों के बीच थर्ड पार्टी है, बहुत से लोगों को पता है कि थर्ड पार्टी है, लेकिन फिर भी आप अटके हुए हैं उसी पर्सन में। अगर आपको पता है कि थर्ड पार्टी है तो आप मूव ऑन भी कर सकते हैं, आपके लिए दूसरा कोई रिश्ता आ सकता है या फिर रिश्ता आता भी होगा तो आप नहीं मानते हैं ऐसा लगता है, या फिर किसी ने आपको हाल हाल ही में प्रपोज किया है लेकिन फिर भी आपका दिल नहीं मानता है कि आपको किसी और के साथ रिश्ते में जाना चाहिए, ऐसा मुझे लगता है। सैड एनर्जी यहाँ पर है कि आप उस पर्सन को नहीं खोना चाहते या फिर वो आपके दिल से जा ही नहीं रहा है वो पर्सन, चाहे आप दोनों के बीच थर्ड पार्टी हो लेकिन आप फिर भी इंतज़ार करना चाहते हैं। आपको पता है कि इस ज़िंदगी में आपको दुख ही मिलेगा, इस रिश्ते में आपको दुख ही मिलेगा, लेकिन कुछ भी हो उस पर्सन से दूर नहीं जा सकते आप, ना ही उनको भुलाना चाहते हैं। यहाँ पर ऐसा लगता है ना कि आपके पास सब कुछ होकर आप बहुत ज़्यादा सैड हैं, बहुत ज़्यादा इमोशनल हैं और आपका दिल टूटा हुआ है और फिर भी आप इंतज़ार कर रहे हैं कि वो पर्सन ही मेरी खुशी है, ऐसा आपने मान लिया है और उनके साथ ही आपकी खुशियां जुड़ी हुई है। ऐसा लगता है कि बहुत ज़्यादा वक्त आप दोनों ने स्पेंड किया है एक दूसरे के साथ, वो कहीं ना कहीं आपको बहुत ज़्यादा सता रहा है और आप चाहते हैं कि ऐसा कुछ चमत्कार हो कि वो पर्सन लौट कर आपके पास आए और आपकी खुशियां आपको वापस मिल जाए। आप वही प्रे करते हैं कि ये पर्सन आज नहीं तो कल आपके पास आएंगे। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं कि तीन नंबर का कार्ड यहाँ पर है, जहाँ पर ऐसा लगता है कि थर्ड पार्टी कंट्रोल कर रही है आपके पार्टनर को और ये थर्ड पार्टी ने ही उनके फ़ोन से आपको ब्लॉक किया है, वो आपके पर्सन ने, आपके पार्टनर ने आपको ब्लॉक नहीं किया है। तो यहाँ पर ऐसा तीन नंबर का कार्ड फिर से आया है, तो तीन नंबर आपके लिए कुछ ना कुछ कहना तो ज़रूर चाहता है। तो यहाँ पर आप चाहते हैं कि जब पर्सन आपकी ज़िंदगी में आएंगे तभी खुशी लौट कर आपकी ज़िंदगी में आएंगी, तब तक आप खुश नहीं रहेंगे। आपका फैसला हो चुका है कि ज़िंदगी होगी तो इसी पर्सन के साथ, वरना आप सिंगल रहेंगे। ऐसी कुछ एनर्जी यहाँ पर है, मतलब जो भी आपके पास है उसमें आप खुश हैं। अगर ये पर्सन आते हैं तो आपकी खुशी डबल हो जाएंगी, अगर ये पर्सन नहीं आते हैं तो आप सिंगल रहेंगे लेकिन किसी और के साथ नहीं जाएंगे रिश्ते में। आप वेट करने के लिए रेडी हैं, इतना प्यार मुझे यहाँ पर सच्चा दिखाई देता है। तो जो स्ट्रांगली यहाँ पर राशियां आई हुई हैं उसमें है टॉरस, वर्गो, कैप्रिकॉन, वृषभ राशि, मकर राशि, कन्या राशि के पर्सन हो सकते हैं। एरीज, लियो, सैजिटेरियस, मेष राशि, सिंह राशि या फिर धनु राशि के पर्सन हो सकते हैं। जेमिनाई, लिब्रा, एक्वेरियस, मिथुन राशि, तुला राशि, कुंभ राशि के पर्सन हो सकते हैं। कैंसर, पाइसेस, स्कॉर्पियो, कर्क राशि, मीन राशि, वृश्चिक राशि के पर्सन हो सकते हैं।
दो नंबर आपके लिए लकी है, साथ ही साथ तीन नंबर लकी है, नौ नंबर, दस नंबर लकी है, उन्नीस नंबर सबसे ज़्यादा लकी आपके लिए आया हुआ है। साथ ही साथ चार नंबर भी आपके लिए लकी है, कुछ ना कुछ कहना चाहता है। तो यहाँ पर ना छः नंबर या फिर थर्टी थ्री नंबर आपके लिए कुछ ना कुछ कहना चाहता है, ये स्ट्रॉन्ग यहाँ पर दिखाई देता है क्योंकि तीन नंबर के कार्ड्स लगातार आए हैं, जैसे कि थर्ड पार्टी को रिप्रेजेंट करता है कि आप दोनों के बीच थर्ड पार्टी है। अगर आप सही डिसीजन लेते हैं सही वक्त पर तो आपकी ज़िंदगी बदल सकती है। अगर आप इसी पर्सन के साथ या इस पर्सन का वेट करेंगे तो मुश्किलें तो बहुत है, लेकिन अगर आपका विश्वास है तो ये पर्सन लौट कर आएंगे। लेकिन अभी ये पर्सन परेशान है और आपके साथ बात होना मुझे यहाँ पर बहुत मुश्किल लगता है या देर से बात होगी ऐसा भी मुझे लगता है। तो चॉइस आपकी है कि आपको क्या चाहिए अपनी ज़िंदगी में। आज की रीडिंग में इतना ही। अगर ये वीडियो आपको रेजोनेट हुआ है, आपको पसंद आया तो प्लीज़ मेरे वीडियो को ज़रूर लाइक कीजिए, चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कीजिए। Thank you all of you, thank you angels, thank you universe.